Welcome students, अभी हम देखेंगे इंट्रायूटेराइन फीटल डेथ जो कि Midwifery & Gynecology के हाई रिस्क प्रेगनेंसी से लिया गया है, ठीक है। हाई रिस्क प्रेगनेंसीज में हम जो भी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स थे वो कवर कर चुके हैं, वो भी आप देख लीजिएगा इसकी वीडियो में जाके, यानी कि Mind Heist Nursing को आप सर्च करेंगे, मतलब all videos of Mind Heist Nursing, तो आपको वो भी वीडियो देखने को मिलेंगी, तो वो आप उससे अंडरस्टैंड कर सकते हैं, ओके। और नोट्स उसमें प्रोवाइड किए गए हैं, एक्सप्लेन भी किया गया है जैसे कि इसमें किया गया है, ठीक है। तो आप ले सकते हैं। और जो नए व्यूवर्स हैं उसको सब्सक्राइब कर लें और सब्सक्राइब के बगल में जो बेल आइकन है उसे भी प्रेस कर लें, यानी कि जो घंटी का निशान है उसे भी टच कर दें, जिससे कि आपके मोबाइल में वो सारी वीडियोस की नोटिफिकेशन आ जाए जो कि इसमें अपलोड की जाएंगी, ठीक है, और उससे आप भी बेनिफिट ले पाएँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो जो इंट्रायूटेराइन फीटल डेथ के नाम से ही लग रहा है, इंट्रायूटेराइन का मतलब यूट्रस के अंदर फीटस की डेथ होना, फीटल का, फीटस का जो होता है डेथ हो जाना, कब? After 28 weeks of pregnancy, यानी कि 28 वीक्स प्रेगनेंसी के बाद फीटस क्या हो जाता है, डेथ हो जाती है उसकी यूट्रस में, तो उसी को बोलते हैं, ठीक है, इसी को बोलते हैं इंट्रायूटेराइन फीटल डेथ, ठीक है। ये जो होता है ड्यूरिंग थर्ड ट्राइमेस्टर, यानी कि 28 वीक के बाद होती है। और इसके कॉजेज़ को आप इस तरीके से भी चार्ट के हेल्प से बना सकते हैं। प्लेसेंटल कॉज हो गया, फीटल कॉज हो गया, मैटरनल कॉज हो गया, फोर्थ जो होता है वो अननोन, यानी कि डायग्नोसिस का कोई भी पॉसिबल कॉज नहीं होता है। और मैटरनल कॉजेज़ में देखिए ये सब भी लिख सकते हैं आप, जैसे एंटीपार्टम हेमरेज जो हम पढ़ चुके हैं ऑलरेडी, और प्रेजेंस ऑफ प्री एक्लेम्पसिया, एक्लेम्पसिया ये भी हम देख चुके हैं। प्लेसेंटा और जो प्लेसेंटा प्रीविया, एब्रप्शन प्लेसेंटा की अगर मदर में है, मतलब, अ, मैटरनल कॉजेज़ में आ जाएगा, अगर इसकी प्रेजेंस है तो भी ये, अ, बेबी जो होगा फीटस, फीटस का जो होती है वो डेथ हो जाती है। और कोई इन्फेक्शियस डिजीज़ेस होती हैं जैसे कि एस टी डीज से रिलेटेड या फिर इन्फेक्शियस डिजीज़ जैसे सिफिलिस, हेपेटाइटिस, मलेरिया वगैरह, हर्पर, हर्पस सिम्प्लेक्स, अ, जो भी होता है, अ, इस तरीके की प्रॉब्लम जो होती है मदर में अगर आ जाए कोई भी तो भी ये होगा, इन्फेक्शियस, अ, जो डिजीज़ेस होती हैं। और डायबिटीज़ मेलाइटिस है या फिर मदर उसमें भी होगा, अल्कोहल का यूज़ कर रही है मदर या फिर कोई, अ, सेडेटिव यूज़ कर रही है उससे भी होगा, मदर ज़्यादा एनीमिक है तो भी होगा, और अगर क्रोनिक रीनल डिसऑर्डर है मदर में तो भी होगा, अगर बेबी पोस्ट मैच्योरिटी हो चुकी है तो भी होगा, और रेडिएशन पॉइजनिंग अगर मदर को मिल रही है तो भी होगा, यानी कि ज़्यादा रेडिएशन उसको प्रोवाइड हो पा रही है तो, और फिजिकल ट्रॉमा के वजह से भी होगा, ठीक है। जो फीटल कॉज है सेकंड, तो उसमें क्या होगा, अगर फीटस में कोई, कोई क्रोमोसोमल एबनॉर्मलिटीज है जैसे Down syndrome, Turner syndrome etcetera, तो भी होगा, आ, बच्चे की डेथ यानी कि फीटस की, ठीक है। प्रेजेंस ऑफ इन्फेक्शन है जैसे कि रूबेला, साइटोमेगालोवायरस, तो भी फीटस की डेथ हो सकती है। और कंजेनाइटल मालफॉर्मेशन है फीटस का तो भी होगा, और आर एच इनकम्पेटिबिलिटी है तो भी ये प्रॉब्लम आएगी। अगर इसके सिम्टम की बात करें तो जो मूवमेंट होता है वो फील नहीं होता है वो मदर को, ठीक है।
और जो मतलब उसके पास्ट उसका जो होता है पास्ट में वो मतलब एब्सेंस हो जाता है after twenty eight weeks of pregnancy, उसको फील नहीं होगा। और जो साइज होगा यू एब्डोमेन का वो भी क्या हो जाएगा, डिक्रीज हो जाएगा, यानी कि इंक्रीज नहीं होगा, जैसे कि जितना था उतना ही रहेगा, ठीक है। क्यों? क्योंकि ये जो होती है फीटस की डेथ हो गई तो ड्यूरिंग, तो जितना उसकी प्रेगनेंसी का टाइम होता है उतना वो इंक्रीज नहीं होगा। और ब्रेस्ट में भी जो चेंजेज होते हैं वो नहीं होंगे, उसमें एंड हो जाएगा, यानी कि उसका जो साइज होते हैं वो डिक्रीज हो जाएगा, ठीक है। और जो फंडस हाइट होती है, फंडल हाइट अगर मेजरमेंट करें तो वो भी क्या होती है, कम होती है compare to the period of pregnancy, यानी कि हम पहले ही बोल चुके हैं जितना भी प्रेगनेंसी का टाइम होता है उससे बहुत कम होगा, ठीक है। और जो टोन होती है यूट्रस मसल्स की वो भी कम हो जाएगी, और मूवमेंट होगा फीटस का वो तो पता ही दिया है कि वो फी मतलब जब पेल्पेट करेंगे तो वो मूवमेंट उसका फील नहीं होगा, ठीक है। और जो ब्रैक्सटन हिक्स कॉन्ट्रैक्शंस हैं वो भी क्या नहीं होंगे, इजीली फील जो होते हैं वो फील नहीं होते हैं। और डाउन जो मतलब डार्क ब्राउन कलर वजाइना जो होती है वो प्रेजेंस हो सकती है। और जो फीटल जो साउंड होता है यानी कि जो एफ एच एस होती है फीटल हार्ट साउंड, वो भी क्या होगी, एबसेंट हो जाएगी जब आप उसको अस्कल्टेट करेंगे स्टेथोस्कोप से या फिर फिटोस्कोप से, तो वो आपको नहीं फील होगी, ठीक है। अगर इसके इसको इन्वेस्टिगेट करने के लिए डायग्नोसिस करते हैं इस तरीके से कि अल्ट्रासाउंड कर सक करते हैं इसमें, जिससे कि ये अक्यूरेट और रैपिड इन्वेस्टिगेशन है इसका, अल्ट्रासाउंड करेक्ट इन्वेस्टिगेशन है। और उसका जो मूवमेंट होता है, और फिर कुछ ऐसे हैं जो मदर खुद बताएगी कि मुझे उसको क्या नहीं हो रहा है, एब्सेंस, उसके जो मूवमेंट होते हैं वो मदर को फील नहीं होते हैं, ठीक है। और उसका जो हार्ट बीट होती है वो जैसे हमने बोला अगर आप उसकी हार्ट बीट लेंगे तो वो आपको नहीं फील होगी, ठीक है। और उसका जो बोन होगी वो भी कोलैप्स हो जाएगी जो क्रेनियल बोन होगी। और जो Oligohydramnios उसमें प्रेजेंस हो जाएगा, क्योंकि किसके वजह से होगा, क्योंकि फीटस की इंट्रायूटेराइन में डेथ हो गई है तो जो आ, के वजह से भी ये होगा। और कंजेनाइटल मालफॉर्मेशन है उसके वजह से भी Oligohydramnios होगा, ठीक है। और क्या होगा कि एब्डोमन जो एब्डोमिनल एक्सरे करेंगे तो भी हमको ये डायग्नोसिस कंफर्म होगा, ठीक है। आ, मतलब कंफर्म क्या, मतलब थोड़ा उसका मतलब अल्ट्रासाउंड मेन है इसका कंफर्मेशन का, तो एक्सरे से भी कंफर्म हो सकता है। प्रेगनेंसी टेस्ट करने पे जो होता है usually two days after the death of the fetus pregnancy अगर उसके टेस्ट करेंगे तो जो टेस्ट होता है वो टर्न नेगेटिव, ठीक है, यानी कि फीटस के डेथ के जो टू डेज़ के बाद अगर करें तो नेगेटिव आएगा, ठीक है, विद इन अ वीक, मतलब फीटस के डेथ के विद इन अ वीक अगर टेस्ट किया जाए तो नेगेटिव आएगा, पॉजिटिव नहीं आएगा, ठीक है। और जो क्रॉनिक जो ये जो ऑल दो द कोरियोनिक जो टिश्यूज़ होते हैं वो अलाइव रहेंगे till this test can come positive, ठीक है। और जो ब्लड एग्जामिनेशन होगा वो इसमें ये सब करते हैं, V D R L, blood sugar वगैरह, ये सारे जो ए बी ओ और R H grouping, TORCH screening, ये सब कर सकते हैं। तो टॉर्च का फुल फॉर्म मैंने यहाँ पे दे दिया, देख लीजिएगा आप, ठीक है।
इसका टॉर्च का जो फुल फॉर्म है वो आपको मालूम ही है। यूरिन एग्जामिनेशन इसका जो होता है वो भी एक टेस्ट में आ जाता है। जो कॉम्प्लिकेशन होते हैं उसमें इन्फेक्शन होगा, पीपीएच होगा, रिटेन प्लेसेंटा होगा, जो आपको पता ही है कि प्लेसेंटा जो होता है जितने टाइम में उसका आउट होना होगा वो नहीं हो पाएगा और वो रिटेन हो जाता है, अंदर ही अंदर ही रह जाता है। अब रप्चर प्लेसेंटा हो जाएगा, ठीक है, और DIC, shock, renal failure, sepsis, maternal death तक हो जाती है। प्रिवेंशन के लिए इसमें क्या करेंगे, many case of intrauterine death जो होती है एग्जैक्ट कॉज उसका पता नहीं चल पाता है, ठीक है, तो इसलिए क्या होगा, जो पॉसिबल टू प्रिवेंट द जो ये completely due to its many reason begin untreatable, ठीक है, तो जब हमें इसका मेन रीज़न ही नहीं पता चल पाएगा तो वो उसको कैसे ट्रीट करेंगे। तो कुछ जो इसका जो पॉसिबिलिटी होती है, यानी कि जो कॉज है उसका पता लगाना होगा। All the the following measure इसमें हम कर सकते हैं, यानी कि जो होता है प्री कंसेप्शनल काउंसलिंग करनी पड़ेगी वुमेन की, कि जो प्रेगनेंसी से पहले वुमेन अगर वो जो पेरेंट्स हैं वो अगर जो कपल हैं वो क्या कर रहे हैं प्रेगनेंसी का जो प्लान कर रहे हैं तो उनकी क्या करनी पड़ेगी, कंसेप्शन से पहले काउंसलिंग करनी पड़ेगी, ठीक है, और हस्बैंड मतलब हस्बैंड और वाइफ दोनों की, ठीक है, तो इसको बोलते हैं प्री कंसेप्शनल काउंसलिंग, ठीक है। और दिस इस include the identification of the high risk factor, इसमें जो होते हैं जो हाई रिस्क फैक्टर को इंक्लूड करना पड़ेगा, जैसे कि उसमें बहुत सारे टेस्ट कराने पड़ेंगे जो कि नेसेसरी होते हैं वो कराने पड़ेंगे, और प्रॉपर ट्रीटमेंट देना पड़ेगा कंसेप्शन से पहले अगर कोई भी प्रॉब्लम है तो, ठीक है। जैसे हमने आगे पढ़ा था कि क्या-क्या कॉजेज़ हैं, उनको दूर करने के लिए उनको ट्रीटमेंट देना पड़ेगा अगर ट्रीटमेंट में कुछ ऐसा आता है तो, ठीक है। और prevention of neural tube defects भी कर सकते हैं about one month before conception, ठीक है, कंसेप्शन से वन मंथ बिफोर उसका इसको प्रिवेंशन करने के लिए न्यूरल ट्यूब डिफेक्ट को, नहीं तो फिर बेबी जो होता है वो कंजेनाइटल उसकी मालफॉर्मेशन वाला बेबी होगा, तो जिससे फिर फीटल डेथ होती है, तो इसलिए ये इसको भी प्रिवेंशन करना है। तो इसके लिए फॉलिक एसिड उसको लेने के लिए बोलेंगे प्रॉपरली, अपनी जो भी मेडिकेशन होती है वो लेने को बोलेंगे पेशेंट को। और अगर वो एनीमिया से सफ़र कर रही है पेशेंट तो, या फिर डायबिटीज़ से, हाई ब्लड प्रेशर से, या फिर बहुत ज़्यादा उसका वेट है तो, या फिर बहुत कम ज़्यादा बहुत ही कम है नॉर्मल से, ठीक है, या फिर एपिलेप्टिक सीज़र उसको आ रहे हैं, तो ये सारी प्रॉब्लम में उसको क्या करना चाहिए, प्रॉपरली ट्रीट करना चाहिए बिफोर कमिंग जो बिकमिंग द प्रेगनेंसी, ठीक है। प्रेग्नेंट होने से पहले ये सारे जो भी प्रॉब्लम अभी इसमें हमने देखी वो सारी चीज़ें उसको ट्रीट करनी चाहिए उसका। और जो भी मेडिसिन्स होती हैं, मेडिसिन्स को उसको प्रॉपरली लेने के लिए बोलना है, विदाउट मेडिकेशन जो एडवाइस होती है बिना किसी डॉक्टर के वो उसको नहीं लेनी है, ठीक है। और before conceiving the women should be advise to give up the use of the in intoxicant like the tobacco, alcohol, ये सारा का उसको क्या करना पड़ेगा, दूर करना पड़ेगा, उसको मना करना पड़ेगा, उसको छोड़ना पड़ेगा, इसके लिए उसको एडवाइस करना पड़ेगा। और क्या करना है कि उसकी जो होती प्रॉपर हिस्ट्री उसको लेनी पड़ेगी। अगर हिस्ट्री रिपीटेड इंट्रायूट्राइन डेथ उसकी रिपीटेड है तो कंजेनाइटल मालफॉर्मेशन की कोई हिस्ट्री है या फैमिली मेम्बर में किसी को कभी हुआ है और या फिर कोई सिचुएशन ऐसी आई है जैसे कि necessary test should be done, और ये सारी अगर हिस्ट्री में आता है तो उसकी कोई जो भी नेसेसरी टेस्ट है वो सारे करवाने चाहिए और अप्रोप्रिएट एडवाइस उसको देनी चाहिए, ठीक है। और दूसरा हो गया कि providing regular antenatal care, ठीक है। जब भी वुमेन जो होती प्रेग्नेंट होती तो उसको प्रॉपर एंटीनेटल केयर देनी चाहिए टाइम टाइम पे, <coughs> सॉरी, और उसको रेगुलर प्रीनेटल केयर भी देनी चाहिए, ठीक है। प्रीनेटल हो गया, इंट्रायूट्राइन मतलब उसको प्रिवेंट करने के लिए, जो भी ये इंट्रायूट्राइन डेथ है इसको प्रिवेंट करने के लिए रेगुलर प्रीनेटल और एंटीनेटल केयर उसको देनी चाहिए। <coughs> और ड्यूरिंग एंटीनेटल विजिट उसको फिट जो होता है fetal well being should be ensure. जब भी एंटीनेटल विजिट किया जाता है तो फीटल की वेल बीइंग को इंश्योर कर लेना चाहिए कि फीटल फीटस जो है वो ठीक है कि नहीं, तो उसको बहुत सारे जो भी मतलब इम्पॉर्टेंट टेस्ट होते हैं वो करने चाहिए, ठीक है। और गिविंग नेसेसरी एडवाइस देनी चाहिए वुमेन को ड्यूरिंग द प्रेगनेंसी की necessary appropriate advice should be given. जो भी अप्रोप्रिएट एडवाइस है वुमेन की ड्यूरिंग द प्रेगनेंसी वुमेन को देनी चाहिए। Every antenatal visit to ensure the wellbeing of the fetus, जैसे मैंने बताया कि ये हमें करना चाहिए। और डिटेक्शन ऑफ द कॉम्प्लिकेशन, जो भी कॉम्प्लिकेशन अराइज होते हैं ड्यूरिंग द प्रेगनेंसी उसको डिटेक्ट कर लेना चाहिए। Various complication arise during pregnancy जैसे कि एनीमिया है, प्रीनेटल हेमरेज है, ठीक है, और प्री एक्लेम्शिया है और एक्लेम्शिया है, ये सब हम पढ़ चुके हैं। तो इनको भी क्या करना चाहिए, इन कॉम्प्लिकेशन को भी प्रिवेंट करना चाहिए और इसके वजह से भी यूट्राइन फिट जो फिटस की जो होती है वो डेथ हो सकती है। Therefore by the detecting them, इसलिए इसको डिटेक्ट करना चाहिए। और क्या करना चाहिए कि uh, इनको जो होता है एट एंड मतलब अर्ली स्टेजेस में इसको डिटेक्ट कर लेना चाहिए, जिसके के लिए बहुत सारे जो भी कोई भी वेरियस टेस्ट हैं, डिफरेंट डिफरेंट टेस्ट हैं, उसको करने के बाद शुड बी ट्रीटेड, ताकि उसको शुड बी ट्रीटेड प्रॉपरली, ठीक है, अप्रोप्रिएट तरीके से उसको ट्रीट कर पाएँ, ठीक है। उसका भी मैनेजमेंट अगर देखें तो साइकोलॉजिकली उसको जो होती है वो अपसेट हो सकती है, तो उसको साइकोलॉजिकल सपोर्ट देना होता है। और in about the three fourth of the cases of intrauterine fetal death जो होती है, death the death of fetus is automatically expel out within two weeks. कभी कभी क्या होता है कि जब फीटस की ऑटोमेटिकली डेथ हो जाती है तो विद इन टू वीक अपने आप ही आउट हो जाता है विदाउट एनी मतलब कोई भी ट्रीटमेंट दिए हुए। सो वन तो one should wait for it for about two weeks. तो दो वीक तक का उसको क्या करना चाहिए, ऑब्जर्व करना चाहिए पेशेंट, मतलब देखना चाहिए। हाउएवर और नहीं, उसको क्या करना चाहिए, प्रोएक्टिव मैनेजमेंट उसको देना होता है। और शुड बी डन एवरी, मतलब even before two weeks if the following condition are present. अगर ये जो अब हम देखने जा रहे हैं ये कंडीशन अगर उसमें है तो प्रोएक्टिव मैनेजमेंट उसको देना होगा, ठीक है। तो जो ये सिम्टम होते हैं, जैसे कि सिम्टम ऑफ यूट्राइन इन्फेक्शन अगर उसको है वुमेन को, जैसे कि ठीक है, जब when the fibrinogen level continues to fall, और उसका जो ये जो लेवल होता है जो कि फिब्रिनोजन का जो लेवल है वो कंटिन्यू फॉल हो रहा है, if there no spontaneous expulsion तो ऑफ द डेड फीटस, और अगर उसका डेड फीटस का अपना आप ही एक्सपल्शन नहीं हो रहा है टू वीक्स के अंदर में, और जो भी इस तरीके की जो अबव कंडीशन है, expulsion of the dead fetal should be done by the active management, तो फिर उसमें क्या करना पड़ेगा, एक्टिव मैनेजमेंट करना पड़ेगा, यानी कि उसको इंडक्शन ऑफ लेबर करवाना पड़ेगा, ठीक है। और for this the induction of delivery process is done, ठीक है। तो कंडीशन नंबर वन, अगर इस कंडीशन नंबर वन के अंदर ये आएगा कि जब सर्विस होती है वो क्या होती है, if the service is favourable, यानी कि सर्विस की कंडीशन फेवरेबल है, यानी कि डिलीवरी हो सकती है, तो induction of labour is done by the oxytocin drip, ठीक है। तो ऑक्सीटोसिन ड्रिप उसको स्टार्ट करके इंडक्शन ऑफ लेबर करवाना चाहिए। इनिशियली उसको five to ten unit oxytocin की in five hundred M L R L में उसको देना चाहिए आईवी इन्फ्यूजन के थ्रू, और टू बॉटल जो होती हैं वो उसको देनी चाहिए, ठीक है, सिमल्टेनियसली। और इफ़ दिस डोज नॉट जो होती है इनिशिएट लेबर, तब भी तो हाई डोज उसको करनी चाहिए। अगर फिर भी नहीं हो रहा है उसको आ, ये लेबर का पेन स्टार्ट, तो हायर डोज ऑफ ऑक्सीटोसिन यानी कि twenty to forty units in five hundred जो एम एल आर एल की है उसमें उसको देना चाहिए इन्फ्यूज़ द नेक्स्ट डे, यानी कि उसी समय नहीं, नेक्स्ट डे में उसको फिर थोड़ी डोज को बढ़ानी चाहिए। If even after this labour process done not started, अगर फिर भी प्रोसेस स्टार्ट नहीं हो रहा है इतना सब करने के बाद भी, तो उसमें क्या करना चाहिए, प्रोस्टाग्लैंडिन उसको जो प्रोस्टाग्लैंडिन जो जेल होती है एडमिनिस्टर करना चाहिए वजाइनली, ठीक है। इसके ऑक्सीटोसिन ड्रिप के साथ साथ वजाइनली प्रोस्टाग्लैंडिन उसको इंसर्ट करनी चाहिए, as well as an infusion of oxytocin drip, साथ में ऑक्सीटोसिन ड्रिप के साथ भी। तो ये तो कंडीशन वन था, ठीक है। अब condition number two, statement sorry ये कंडीशन नंबर टू है। टू इसमें क्या करेंगे कि जो भी वजाइनल एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ द ये जो हमने करा प्रोस्टाग्लैंडिन एडमिनिस्टर करना चाहिए, और जो भी प्लस इसके साथ साथ फिफ्टी एम जी मिजोप्रोस्टोल का भी देना चाहिए, उसको दे सकते हैं। और वजा जो कि वजाइनली और ओरली हो सकता है, सिक्स टू एट आवर्स के अंदर में इसको देना होगा। Can be repeated after आफ्टर सिक्स टू एट, ये थोड़ा आगे पीछे हो गया सॉरी। तो वजाइनल और ये जो भी आप दे रहे हैं ये उसको आफ्टर एट आवर रिपीट करना चाहिए दोबारा से। ये जो मिजोप्रोस्टॉल है फिफ्टी एम जी का सिक्स टू एट आवर्स का इसमें गैप होना चाहिए, ठीक है, जो भी आप दे रहे हैं वजाइनल हो चाहे वो ओरली हो। और ऑक्सीटोसिन इन्फ्यूज़न ऑल्सो भी प्रोस्टाग्लैंड, जो भी ये प्रोस्टाग्लैंडिन कैन बी स्टार्टेड, तो ये आरएल के साथ भी यूज़ कर सकते हैं ऑक्सीटोसिन के, ये जो प्रोस्टाग्लैंडिन है, ठीक है, ऑक्सीटोसिन इसके साथ ड्रिप के साथ। और इसको फिर उसके बाद सिजेरियन सेक्शन करना है ड्यूरिंग इंट्रायूट्राइन फीटल डेथ। जब उसका डेथ हो गई है तो वैसे जनरली कोई करना नहीं चाहता, हमेशा सब मैन इसी तरीके से करना चाहते हैं, लेकिन फिर भी अगर इन सबसे ये सब चीज़ें फेल हो जाएं तो इन सिजेरियन सेक्शन होगा। तो इसमें वुमेन को जो होता है तब करेंगे जब women suffering from the severe placental previa में है, तब तो फिर इंडक्शन ऑफ लेबर नहीं कराना पड़ेगा। अगर ये है तो तब तो सिजेरियन सेक्शन ही होगा। अगर उसको सी, सीवियर प्लेसेंटा प्रीविया, फिर ये हम पढ़ चुके हैं इसे, ये इसमें क्या होता है तो वो आप देख लीजिएगा। और लाई उसका ट्रांसफ़र है, पेश बच्चे का जो लाई होता है अगर वो यानी कि जो फीटस है वो लाई उसकी ट्रांसफ़र है, क्योंकि अब उसकी डेथ हो गई है तो उसका मूवमेंट भी नहीं हो पाएगा, तो ये लाई भी ट्रांसफ़र है तो प्रॉब्लम हो जाएगी नॉर्मल होने में, मतलब उसको बाई द वजाइनली उसको डिलीवर्ड करने में, तो इसलिए सिजेरियन सेक्शन करना पड़ेगा। और such a situation the dead fetus should be expulsion by the caesarean section. Okay, thank you guys for watching this video. Please do like, share, comment and subscribe this channel, जो कि आप करते नहीं हैं तो प्लीज़ आप इसमें कमेंट भी करिए, लाइक भी करिए, ताकि मोटिवेशन हमको मिले। तो thank you, good bye, take care.